हेलो फ्रेंड्स बहुत-हुत स्वागत है आपका रेमेडीस एं रसेपीस फॉरियो में तो दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं सामभर तो चलिए यसे बनाना स्टार्ट करते हैं दोस्तो सामभर बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कप तूर का डाल लिया है और हमने यहाँ पर थोड़ा सा लौकी और थोड़ा सा कद्दू लिया है जिसे हमने पीसेस में कट कर लिया है तो तूर दाल को धो करके सबजीयों को हम इसमें डाल देते हैं और कटे हुवे टमाटर को भी हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वात के अनुसार थोड़ा सा नमक और एक चमाच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और अब मैं इसमें डाल रहे हूँ एक से डेड़ गलास पानी और अब हम कुकर का ढकन बंद कर देते हैं और इसे गैस पर रख देते हैं पकने के लिए तो गैस पर हमने इसे रख दिया है और इसे मिनिममम 10 से 15 मिनट के लिए पका लेते हैं तो दोस्तों 10 से 15 मिनट हो गया है और डाल वाली सामभर जो है पक चुकी है बहुत ही अच्छे तरीके से तो अब हम इसे फ्राइ करेंगे तो दोस्तो कडाही हमने गैस पर ओईल डाल कर औरड़ी चड़ा रखा है और ओईल हमारा गरम हो चुका है तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक चमद जीरा और एक चमद सर्सो और चार से पाफ चॉपके होए लसुन की कलिया और एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कड़ी पत्ता तो इसे हम एक साथ सभी को fry कर लेते हैं तो अब ये विल्कुल अच्छे से fry हो चुके हैं तो इसमें मैं पके हुए हमारे vegetables और डाल को डाल देती हूँ डाल जो है बहुत ज़्यादा गाड़ी है तो इसमें मैं पानी डाल रही हूँ फूल मात्रा में आप पानी डाल सकते हैं आपको जितना पतला चाहिए आप उतना पतला सामभर बना सकते हैं डाल वाला जो सामभर होता है वो बहुत ही हेल्दी और पॉस्टिक होता है तो दोस्तो अब मैं इसमें डाल रहे हूँ 2-3 चमच सामभर मसाला और इस मसाले को बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसमें मिक्स कर देंगे और आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं जितना आपको चाहिए आप टेस्ट करके आप इसमें नमक एट कर सकते हैं सांभर को हम थोड़ी देर उबाल आने तक पका लेते हैं तो दोस्तो फाइनली इसमें उबाल आने शुरू हो गया है और आलमोस्ट जो है सांभर बन करके तयार हो गया है आप इसमें किसी भी प्रकार की खटाई मिला सकते हैं जैसे नीबू का रस, आम का चुर्ण, इमली का पानी जो भी आपको अच्छा लगता हो आप इसमें डाल सकते हैं तो लीजिए तयार है बहुत ही टेस्टी सांभर और इंजोई कीजिए इसे इटली डोसा के साथ दोस्तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलेगा जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद